हेलो एवरिवन आज की रेसीपी है सर्वत ये सर्वत हम बनाएंगे तुतमलंगा से इसको सब्जा सीट्स भी कहते हैं पेट को ठंड़क पहुचाता है गर्मी से रहत देता है और जटपट बनके रेडी हो जाता है तो आए देखते हैं कैसे बनता है इसको बनाने के लिए हैं सबसे पहले सब्जा सीट को भीगा लेंगे एक चम्मच सब्जा सीटली है जितना सर्वत आपको बनाना हो जितना गिला उतना ले ली जें इसमें कई गिलास आप बना के रेडी कर सकते हैं अब इस तरह से छनी में रखे पानी से इसको धोलीजे इसमें जो गंदगी होगा निकल जाएगा, अब इसे हम एक कटोरी में ट्रैंसफर कर लिए, अब इसको पानी में भीगाएंगे हम, इस तरह से चम्मे से चलाते जाएंगे तो यह फूलते जाएगा, इसे भीगा के 15 मिनिट के लिए रख देंगे, तो अच्छे से यह फूल जाएगा, अगर टाइम कम हो तो हलका गरम पानी इसमें डाल दीजे, 15 मिनिट के बजाए, पाच रण में ही फूल के रेडी हो जाएगा, हम नार्मन पानी में इसको घोले हैं, अब इसे हम रख देंगे, 15 मिनिट में यह अच्छे से फूल जाएगा, 15 मिनिट हो गया है, इसको रखे हुए, अब इसको च जाएद के लिए बहुत भादे मन होता है, और कई बीमारियों में भी यह लापतायक होता है, बहुत लोग बहुत पसंद करते हैं, बहुत लोग नहीं पसंद करते हैं तुद्म रंगा को, लेकिन इस तरह से सर्वत बनाएंगे, तो मंग कर पहेंगे, एक गिलाज ठंडा द लेता है, चीनी का जो पाउडर होता है, वो फटाक से भूल जाता है, बहुत टाइम यह चीनी भी भूलने में नहीं लेता है, देखें बातों बातों में भूल के रेडी हो गया है, अब रुवाबजा लिए हैं, दो चम्मच इसमें से हम रुवाबजा डाल देते हैं, दूद के साथ दुवाबजा चीनी सब घूल गया है, इसी स्टेश पर आप चाहें तो तुद मलंगा डाल दीजे, या तो फिर गिलास में डाल लीजे, अब इसमें हम आईस क्यूब डाल देंगे, दूद तो ठंडा है, लेकिन और ठंडा सर्वत पीना है, तो आईस एक बार अच्छे से हम और चला दे रहे हैं, और गलास में डाल दे रहे हैं, आप ज्यादे तुद मलंगा पीना पसंद करें, तो तन चाह चमय डाल दीजीं, कम पसंद करें, तो एक दो चमय डाल दीजीं, ओ आपकी मर्ची, जो बक्चा हुआ, इसमसाइड में रख दीए ह सकते हैं नहीं तो दुसरे ग्लास बना सकते हैं तो इस तरह से आइस क्यूब भी डाल दिए और जट पर टेश्टी सर्वत बनके रेडी हैं वीडियो पसंद आये तो चैनल को सस्क्राइब करें लाइक सेर कमेंट करें थैंक यू वाचिंग फार दिस वीडियो